वेल्कम बैक तो मैं चैनल नीविवर वाचिंग मैं वीडियो प्लीज दू लाइक एंड सब्सक्राइब मैं चैनल फ्रेंज आज हम पैंड से ब्लेजर बनाना सीखेंगे मैंने ये ब्लेजर अपने टू येर्ज और तेजी के लिए स्टीच किया है गाइज प्ली सुपो फूर वीडियो ये मैं नहीं मैं ये यहाँ पर इससित हम डिया है मैंने इंट लेला है, ये थोड़ा स्वेजिबल मतरी ये मैं चैनल में यह मैं नहीं को दो पाई को यहां पे मेंने शीव्वण करें और में यहां पे शोर्डर 2.5 इंच करेंख pan यहां पर शोल्डर मैंने 6.5 इंच का लिया है फ्रेंट साइट से और से में बैक साइट से भी 6.5 इंच का लोंगी फ्रेंट साइट का मैंने 7 इंच का लिया है चेस पाइट क्योंकि मुझे 1 इंच तक का कॉलर के लिए फोल्ड करना है बैक साइड का मैंने 6 इंच का रख रही हूँ जह साइड यहाँ पर मैंने 6 इंच लिया है और फ्रंट का मैंने 7 इंच लिया था बैक साइड की लेंथ मैंने 16 इंच रखी है और फ्रंट साइड की 17 इंच यहां पे इसलिए उसमें 11 इंच का लिया है और साइट से में यहां से कट कर लूगी यहां से में बैक साइट का भी कट कर लूगी और अब मैं यह फ्रेंट साइट का भी कट कर लूगी और यह फ्रेंट साइट का भी कट कर लूगी यह मैंने बैक साइट का कट कर लिया है और मैं यह दोनों साइट से जॉइन कर लूँगी और मैंने यह फ्रेंट साइट का कट कर लिया है यहाँ पर मैंने पट्टिया ले लिए बगरम लगा के और मैं यह फ्रेंट साइट से स्टीच करके बैक साइट को मोल दूँगी मैं यह आपक साइड का स्टीच कर रही हूं मैं यह प्रेंट साइड पर पट्टी लगा लूँगी दोनों तरफ से यह पट्टी में स्टीच कर लिए मैं इसके साइड लूँगी पोल्ड करने ना आसानी हो जाए और मैं यह आप इसे फोल कर लूँगी यहाँ पर मैं दोनों साइड से सोल्डर्स जॉइन कर लूँगी और स्लीवस को भी स्टीच कर लूँगी यहाँ पर जो मैंने फ्रेंड में पटियां लगाए थी मैं उसके उपर से स्टीच कर लूँगी थाकि अच्छी फिनिशिंग दीखें कर दो तक • sì यहांपे मैं शॉल्डर्स जॉइन तंड च्रवलाइ कर लूँगी यहां पर में शॉल्द jus कर लूँड़ल दोनों सुल्थ कर लूँगी यहांपे मैं स्ल्लिवस अच्छ कर लेही और में दोनों स्ल्लिवस यकि तरा से अच्छ कर लूँगी मैंने शोल्डर और स्लीव अटाच कर लिए मैं इसके साइड अटाच करूंगी और कॉलर यहां पर अटाच करूंगी यहां पर मैं कॉलर रेडी कर लिए हूं कि दू पक्तिया ले ले हो बकरम उपर के साइद रखक दे मैं इसको स्टीच कर दूँच जाली है वाइन है क। मैं आपर कॉलर कर रहे हूं जहांपर मैं यहां पर कॉलर कालर चाह पर भिछनकाइश कर दिधा है मैं यहां पर ब्लेजर के बैक साइड की पट्टी स्टीच कर रहे हूं नीचे साइड की मैं दोनों साइड से पिटिंग के इसाब से स्टीच कर लूँगी मैं दोनों साइड से पिटिंग कर लिया है और यह बैक साइड का कॉपेट है जो मैं कट करके लेजर के पन साइड में लगा दिया है थैंक्स पर वाचिं मैं वीडियो